अब देख रहे हैं कोशिन नमर फस्ट गोष्ट का प्रमे लिखिये तथा सिद्ध कीजिए इसकी अत्वा में हैं क्लाँसियस मौसुटी समीकरन लिखिये तथा शिद्ध कीजिए यूनिट सेकेंड है कोशिन नमर तू लेंगराज बल क्या है ृसके अधार पर चुम्री के च कीजिए यूनिट थर्ड कोशनमर थर्ड है सियाय परिपत में संधारित्र का आवेशन तथा निरावेशन के वेंजब को निगमित कीजिए इसके अथ्वे में है ननस्ट समीकरन क्या है इसका उपयोग लिखी उपयोग समझाइए फिर कोशनम यूनिट फोर कोशनमर फोर समस्थायनिक किसे कहते हैं थॉम्शन ने धन किरुनो के विशलेशन से समस्थायनिकों की खोज किस प्रकार की है फिर यूनिट फाइब आप देख रहे हम कोशनमर फाइब मैक्षमेल के शमीकरन को लिखिए तथा इसे निगमित कीजिए इसके अत्वा में हैं आयन मंडल से विद्दु चुमिके तरंगों के परवर्तन समंधिक रांतिक आपवर्ती तथा सिंकेट नियम के बेंजन को निगमित कीजिए इस तरह से आप सारे कोशन को मेंच कर लीजिए इसके बाद ही आंसर को नोट डाउन करें गोश के प्रमे को लिखिए तथा सिद्ध कीजिए य आप इसे नोट डाउन कर लेए झाल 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 अब देख रहे हैं कोशन में शेकिन का अंसर अब देख रहे हैं कोशन में थार्ड शियार परिपत में संधारित्र का आविशन तथा निराविशन के बेंजग को निगमित कीजिए इसके प्रमे परिपत लेए झाल परिदी झाल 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 आप देख रहे हैं कोशन नमर 4 का आंसर आप इसे नोट डाउन कर ली आप जितना अच्छा लिखोगे आपको इतने अच्छे नमर मिलेंगे तो कोशिश कीजी कि आप अच्छा लिखें कि अच्छा लिखें कर दो ंच्छा है यार्ण सेच्छा लिखें के अच्छा लिखें कि अच्छा लिखें एच्छा लिए अच्छा लिख जचा लिए बादने याप करोशा लिए आपट्गें झाल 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 अब हम देख रहे हैं कुछ नमर 5 का अंसर झाल झाल प्रेंड्स आपने नोट डाउन कर लिये होंगे तो आपने फ्रेंड्स को यह वीडियो जरूर सेयर करें इस चैनल को सस्क्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स मुझे कमेंटर के जरूर बताएं कि आपको किस सब्जेक्ट के वीडियो क्या आउशकता है तो मैं उसे टाइम पर प्रोवाइड करभा पाऊं और आप यह मुझे बता दे कि आप किस यूनिवर आशानी हो जाएगी थेंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो